गाजीपुर की स्पीड पर अभी लगाम लगी हुई है। इस लगाम की वजह यह है कि हमीद सेतु की तबीयत नासाज है। हमीद पुल पर यातायात महीनों से रुका हुआ है और इसकी मरम्मत का काम चल रहा है। इस पुल पर यातायात बंद होने से बड़ी आबादी का कारोबार और अन्य जरूरी काम ठप पड़े हुए हैं। लेकिन अब इस पुल को लेकर राहत भरी खबर सामने आ रही है। संबंधित विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक पुल में रोलर बेयरिंग बदलने का काम पूरा हो गया है। आपको बता दें कि करीब साठ दिनों की मेहनत के बाद हमीद सेतु के बाईस रोलर बेयरिंग को बदलने का काम पूरा हुआ है। इंजीनियरों ने जानकारी दी है कि इस मरम्मत कार्य से पुल अभी अभी छोटे चार पहिया वाहनों के लिए तैयार हुआ है। इंजीनियरों ने बताया कि इस बार रोलर बेयरिंग की जगह आधुनिक बेयरिंग लगाई गई है। इससे पुल की भार वहन क्षमता में इजाफा हुआ है। इंजीनियरों ने बताया कि तीन पहिया और चार पहिया छोटे वाहनों के लिए इस पुल को पांच सितंबर से खोला जा सकता है, लेकिन भारी वाहनों को अभी और इंतजार करना पड़ सकता है। हमने इस संबंध में जब सक्षम अधिकारियों से बात की तो उन्होंने बताया कि भारी वाहनों के लिए पुल को अक्टूबर महीने के पहले सप्ताह में खोला जा सकता है। अभी पुल पर बने स्पीड ब्रेकरों को हटाने के अलावा यहां बनाए गए ड्रेन स्पॉट की भी मरम्मत की जानी है। इस हिसाब से देखें तो सितंबर महीने के अंत तक पुल की मरम्मत का काम पूरी तरह संपन्न हो सकेगा। आपको बता दें कि जून महीने से ही हमीद सेतु बंद पड़ा हुआ है। तब रोलर बेयरिंग खिसकने से पुल के ज्वाइंटर में दरार आ गई थी। इस पुल के बंद होने की वजह से खासकर गंगा पार जमनिया क्षेत्र के लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। गाजीपुर आने जाने के लिए छोटे चार पहिया वाहनों को फिलहाल करंडा पुल का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। इस वजह से आने जाने की दूरी बढ़ गई है। इसके अलावा उस रास्ते का हाल भी कुछ ठीक नहीं है। आपको बता दें कि लंबे रास्ते की वजह से माल ढुलाई में भी ज्यादा वक्त लग रहा है और इसकी कॉस्टिंग भी बढ़ जा रही है। ऐसे में गंगा पार के कारोबारियों को अच्छा खासा नुकसान भी उठाना पड़ रहा है। पुल पर आवागमन बंद होने की वजह से इस रास्ते पर अपनी जीविका चलाने वाले ढाबे इत्यादि के बिजनेसमैन भी परेशान हैं। अब जबकि पुल के खुलने की उम्मीद जगी है तो ये सभी लोग राहत की सांस ले सकते हैं। गाजीपुर की ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।